हेलो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों को बताएंगे tally me Vat का प्रयोग करना, ठीक है। तो दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए हम शुरू करते हैं tally me Vat का प्रयोग कैसे करते हैं। दोस्तों इसमें हम आपको बताएंगे टैली में नॉर्मल VAT कैसे लगाते हैं। तो इसके लिए हम पहले आपको टैली ओपन कर लेते हैं। तो tally Prime जो है खुलने में थोड़ा टाइम लगता है, तो उसको देखते रहिएगा। तो tally Prime हमारा जो है खुल चुका है। अब यहाँ पर जो है आपको इसमें कंपनी क्रिएशन करना है, ठीक है। पहले हम इसमें कंपनी क्रिएट करेंगे। यहाँ पर हमारा टैली खुल गया है। अब यहाँ पर देखिए हम एजुकेशन मोड में चलेंगे और यहाँ पर हम एक कंपनी क्रिएट करते हैं। पहले एफ थ्री बटन से हम कंपनी क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं एफ थ्री कंपनी है ना क्रिएट का। तो यहाँ पर जो है हम एफ थ्री बटन दबाएंगे, कंपनी क्रिएशन का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से देखिए जो कंपनी खुली है उसे बंद करने के लिए शट कंपनी का इस्तेमाल करेंगे तो कंपनी खुल बंद हो जाएगी, सॉरी। अब इसके बाद नई कंपनी क्रिएट करने के लिए हम क्रिएट कंपनी में जाएंगे, क्रिएट कंपनी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर कंपनी का नाम आपको देना है, ठीक है। तो कंपनी का नाम देना है, यहाँ पर हम कंपनी का नाम दे देते हैं। और इसके बाद सेव कर लेंगे इसे, एक्सेप्ट हो गया। अब इसके बाद फिर कुछ आगे बढ़ेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस विंडो आएगा, ठीक है। यहाँ पर मेंटेन अकाउंट ओनली यस रहेगा और बिल वाइज एंट्री भी यस रहेगा और इन्वेंट्री फंक्शन भी यस रहेगा, ठीक है। और जीएसटी पर अभी हमको नहीं काम करना, इसलिए जीएसटी को हम नो रखेंगे और इसके बाद इसको एक्सेप्ट कर देंगे, ठीक है। और इसमें कुछ नहीं करना है, जो भी कुछ है। हाँ, यहाँ पर सॉरी VAT का ऑप्शन को यस करना है। VAT को यस करने पर यहाँ स्टेट सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो हम स्टेट यूपी रखेंगे और टिन नंबर यहाँ पर रख लेंगे। अगर आपके पास है कोई टिन नंबर तो रखेंगे, नहीं तो आगे बढ़ जाएंगे। इसमें देखिए डिफाइन VAT, इसको भी हम यस कर लेंगे और इसके बाद जो है सेव कर देंगे। सेव करने के बाद आप जो है एक gateway of Tally main window में आ जाएंगे और यहाँ से अकाउंटिंग क्रिएट करेंगे लेजर, ठीक है। तो क्रिएट ऑप्शन में जाना होगा आपको और इसके बाद लेजर क्रिएशन ऑप्शन में जाना है, लेजर, इसके बाद क्रिएशन विंडो आ जाएगा। यहाँ पर आपको लेजर क्रिएशन का विंडो मिल जाएगा। लेजर क्रिएशन विंडो में आप परचेज और सेल अकाउंट का लेजर बनाएंगे, परचेज अकाउंट और सेल अकाउंट का, ठीक है। तो यहाँ से आपको यस नहीं करना है। अगर इस पर यहाँ पर यस कर देते हैं तो इस पर परचेज और सेल पर जो है एक सामान्य टैक्स लग जाता है, इसलिए आपको यस नहीं करना इसको, ठीक है। क्योंकि हमारे कुछ आइटम ऐसे होते हैं जो इस पर जो है अलग अलग तरह के टैक्स लगते हैं, तो उसमें जो है आपको आइटम पर टैक्स लगाना है, इसलिए परचेज और सेल में आपको टैक्स को अनेबल नहीं करना है, ठीक है। तो सेल में सेल अकाउंट हो जाएगा।
इसके बाद हम इसको कर लेते हैं सेव। तो हमारा परचेज अकाउंट हो गया और सेल अकाउंट हो गया, ठीक। अब इसके बाद बैक जाएंगे। अब इसके बाद आप ग्रुप्स और कैटेगरी वगैरह पुनः वही क्रिएट करेंगे। लेजर में हम एक VAT tax लगाना भूल गए, तो VAT tax का भी लेजर बना लेंगे, ठीक ना। यहाँ पर VAT tax आप लगाएंगे, VAT tax, और यहाँ अंडर में आप डालेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंतर्गत, ठीक ना। और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है VAT, और यहाँ पर आपको जीरो परसेंट है तो यहाँ पर कुछ कैलकुलेट नहीं करना है, ठीक ना, क्योंकि ये ऑटोमेटिक निकालेगा जब हम आइटम पर निकालेंगे तो, ठीक है। तो आइटम पर निकालने के लिए आपको बैक जाना है। अब यहाँ पर अपना आइटम क्रिएट करेंगे, ग्रुप्स कैटेगरी आइटम, ठीक है। तो इसके आपसे इसके लिए जो है आपको क्रिएट ऑप्शन में फिर से जाना होगा, ठीक है। और इसके बाद आपको फिर जो है ग्रुप्स क्रिएट करना है। इन्वेंट्री मास्टर में ग्रुप्स में मोबाइल डालेंगे, जैसे हम मोबाइल खरीद रहे हैं तो मोबाइल डाल दिए, ठीक है। हम आपको एक एग्जांपल बता रहे हैं मोबाइल का, ठीक है। तो कैटेगरी में हम क्रिएट करते हैं आपको, जैसे नोकिया, सैमसंग, लावा, सोनी, जो भी हम कैटेगरी क्रिएट करना चाहते हैं कर सकते हैं। जैसे हमने क्रिएट कर लिया नोकिया का, और दूसरा हम ले लेते हैं सैमसंग का, ठीक है। तो दो कैटेगरियाँ हमारे पास हैं, ठीक है। इन दोनों पर हम अलग अलग तरह के टैक्स लगा करके बताएंगे आपको। स्टॉक आइटम को अभी छोड़ करके यूनिट हम क्रिएट कर लेते हैं। पीसी हम पीस के भाव में ख़रीद रहे हैं, किलो के भाव में ख़रीदेंगे तो आप किलो के भाव में केजी डालेंगे। तो आइटम हम क्रिएट करते हैं अब, जैसे हम नोकिया और अंडर में डालेंगे मोबाइल, और कैटेगरी में डालेंगे नोकिया कंपनी की है, और यूनिट में डालेंगे पीस, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बैलेंस डालने के लिए ऑप्शन आ गया स्टैंडर्ड रेट का। तो स्टैंडर्ड कॉस्ट रेट में आपको डालेंगे, जैसे हम एक हज़ार रुपये में ख़रीद रहे हैं और सेलिंग प्राइस में जो है हम पंद्रह सौ रुपये से बेच रहे हैं, ठीक है। तो एक हज़ार रुपये में हम ख़रीद रहे हैं तो इसको पंद्रह सौ रुपये में बेच रहे हैं। और यहाँ यहाँ पर जो है आपको अप्लीकेबल और यहाँ पर VAT को यस करना होगा, ठीक है। यस करने के बाद आपके पास VAT पर इसकी टैक्स रेट की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर टैक्स रेट आपको डालना है कि चार परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट जितना भी आपको लेना है आप यहाँ पर उसका टैक्स रेट का वैल्यू डालेंगे, ठीक है। तो कोई जैसे कि हमको यहाँ पर डालना है कि बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट जो भी हमको डालना है तो यहाँ पर हम डाल सकते हैं। तो हम जैसे दस परसेंट इस पर ले रहे हैं, ठीक है। तो इस पर नोकिया पर दस परसेंट टैक्स लग रहा है तो उस पर हमने दस दस परसेंट लगा दिया। नोकिया बारह सौ आठ, ये भी नोकिया का आइटम है तो इस पर भी इस पर भी हम दस परसेंट का ही टैक्स लगाएंगे। कैटेगरी में नोकिया डालेंगे पीस, और इसको बाद हम यहाँ एडिशनल डिटेल डिटेल को जो हम भर देंगे। कॉस्ट रेट जो है आपका दो हज़ार रुपये है और सेलिंग प्राइस जो है हम मान लीजिए तीन हज़ार रुपये रख लेते हैं और इसे हम सेव कर देते हैं। और यहाँ पर हम इसे यस करेंगे और इस पर भी दस परसेंट हम टैक्स लगाएंगे। एडिशनल टैक्स आपको नहीं लगाना है, अगर कोई एक्स्ट्रा चार्ज है तो वहाँ पर रखेंगे, नहीं तो नहीं। अब इसके बाद दूसरा हम ले लेते हैं आइटम सैमसंग का, ठीक है। Samsung J two, Samsung J two का, और अंडर में डालेंगे मोबाइल है, सैमसंग जे टू अंडर में डालेंगे मोबाइल और कैटेगरी में यहाँ पर नोकिया की जगह पर आप सैमसंग रखेंगे और यूनिट में पीस हो जाएगा, इसे यस करेंगे। और स्टैंडर्ड कॉस्ट रेट आपका वो चार हज़ार रुपये में मिल रहा है ये, और सेलिंग प्राइस आपका हुआ है पाँच हज़ार रुपया, ठीक है। चार हज़ार रुपये में हम ख़रीद रहे हैं तो पाँच हज़ार रुपये में इसे बेच रहे हैं और इसे हम यस करेंगे। और यहाँ पर VAT tax जो है टैक्सेबल अमाउंट आपको बारह परसेंट देना है, ठीक है। इस पर देखिए हम बारह परसेंट की दर से टैक्स लगा रहे हैं, ठीक है। इसके बाद सेव करेंगे। दूसरा हम ले लेते हैं सैमसंग जे सेवन का और अंडर में डालेंगे मोबाइल, कैटेगरी में हो गया सैमसंग कंपनी और पीस यस करेंगे इसे। और इसको हम ख़रीद रहे हैं कितने में, आठ हज़ार रुपये में हम ख़रीद रहे हैं इसे और नौ हज़ार रुपये में इसे बेच रहे हैं। इसे हम यस करेंगे। इसके बाद जो है यहाँ पर टैक्सेबल रेट बारह परसेंट सेव हो गया। अब हम बैक जाएंगे, gateway of Tally main window में आ गए हैं। अब यहाँ पर आपको बाउचर के लेना है, ठीक है। बाउचर में आप आ गए हैं। अब इसके बाद जो है आपको एफ नाइन बटन प्रेस करना है परचेज खरीदने के लिए एफ नाइन बटन का इस्तेमाल करना है। अब यहाँ पर देखिए सेलिंग प्राइस और यहाँ पर पार्टी का नाम देना है, ठीक है। तो पार्टी हमारे पास है नहीं तो हमको क्रिएट करना पड़ेगा यहाँ से। तो हम क्रिएट ऑप्शन पर एंटर बटन प्रेस करेंगे तो आपके सामने लेजर क्रिएशन का विंडो आ गया। अब यहाँ पर लेजर क्रिएशन में आपको पार्टी का नाम क्रिएट करना है। तो यहाँ पर हम पार्टी का नाम क्रिएट कर लेते हैं, जैसे मोहन मोबाइल शॉप या कुछ वगैरह वगैरह करके नाम आप दे सकते हैं। तो मोहन मोबाइल शॉप के या मोबा-, मोहन मोबाइल सेल लखनऊ, ठीक है। इसके बाद अंडर में डालेंगे परचेज अकाउंट है तो पार्टी आपकी क्रेडिट होगी, जिससे आप माल खरीद रहे हैं तो सेंटी क्रेडिटर्स हो जाएगा। और अंडर, अ, एड्रेस जो है आपका हो गया जहाँ का लखनऊ का, तो लखनऊ हम डालेंगे। इसके बाद हम इस पार्टी को सेव कर लेते हैं, ठीक है। ये देखिए सेव हो गया। इंटर बटन दबा कर के आगे बढ़ जाएंगे। परचेज लेजर में परचेज अकाउंट। अब यहाँ पर आपको आइटम का नाम डालना है, नोकिया बारह सौ। हम कितना आइटम उससे ख़रीद रहे हैं उसकी क्वांटिटी भी आपको लिखनी होगी। यहाँ पर क्वांटिटी में आप डालेंगे, जैसे हम हंड्रेड पीसेस ख़रीद रहे हैं, ठीक है, तो सौ पीस ख़रीद रहे हैं हंड्रेड, ठीक, दस पीस खरीदेंगे दस पीस का दाम बताएगा और सौ पीस खरीदेंगे तो सौ पीस का दाम बताएगा वो, ठीक है। और इसके बाद नोकिया बारह सौ आठ ले लेते हैं, ये भी हमने सौ पीस खरीद लिया। इसके बाद सैमसंग जे टू ले लेते हैं, सैमसंग जे टू पर क्लिक करेंगे, सौ पीस आ गया। सैमसंग जे सेवन ले लेते हैं, इसका भी हम सौ पीस ले लेते हैं।
अब यहाँ पर आपको VAT देना है, ठीक है। इंटर बटन दबा करके आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर VAT tax लगाना है, तो VAT tax देखिए ये ऑटोमेटिक निकल गया सबका, उस पर नोकिया पर दस परसेंट और सैमसंग पर बारह परसेंट कैलकुलेट किया है। अब उस टैक्स अमाउंट को देखने के लिए आपको जो है रिलेटेड रिपोर्ट में आपको जाना पड़ता है, ठीक है। रिलेटेड रिपोर्ट यहाँ नीचे मिल जाएगा, यहाँ पर रिलेटेड रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर शो करेगा, ठीक है। अब VAT tax एनालिसिस ऑप्शन पर आपको एंटर बटन प्रेस करना है या उस पर क्लिक कर देंगे तो ये देखिए आपको पूरा ये शो कर देगा कि किस पर दस परसेंट लगा है, किस पर बारह परसेंट लगा है। यहाँ पर देखिए टैक्स रेट जो है दस परसेंट और, और परचे सैमसंग पर जो है बारह परसेंट लगा है, ठीक है। और जब हम इसका प्रिंट निकालेंगे तो प्रिंट पर भी जो है ये अमाउंट शो करेगा, ठीक है। प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ पर देखिए टैक्सेबल अमाउंट शो कर रहा है, ओ सॉरी नहीं शो कर रहा है, तो हम क्या करेंगे एफ ट्वेल्व बटन से जो है इसको कॉन्फ़िगर करके फिर से जो है सही कर सकते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पर नहीं शो कर रहा है तो हम बैक जाएंगे और यहाँ पर एफ ट्वेल्व बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर परसेंटेज का ऑप्शन शो करेगा, ठीक है, शो VAT रेट्स, ठीक है, इसे हम यस कर लेंगे और नीचे चले जाएंगे और कुछ अमाउंट अगर आपको शो या यस या नो करना है तो आप उसको देख लेंगे। अब प्रीव्यू बॉक्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि दस परसेंट और बारह परसेंट जो है दोनों पर आ गया है, ठीक है। ठीक, यहाँ पर देखिए शो कर रहा है ना। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छी लग रही है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो ये हो गया आपका परचेज रेट, ठीक है। अब जो है हम सेल प्राइस में चलेंगे, ठीक है। तो सेल प्राइस करने के लिए आपको जो है बैक जाना होगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं सारे अमाउंट और सब कुछ जो है बिल वाइज जैसे आपका बिल निकलता है ठीक उसी तरीके से ये शो कर रहा है दोस्तों, ठीक है। दस परसेंट और बारह परसेंट यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। किस तरीके से कितना अमाउंट पर कितना परसेंट लग रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखिए तीन लाख और यहाँ पर बारह लाख का, ठीक है। तो इस पर जो है दस परसेंट के हिसाब से इतना होगा तीस हज़ार और बारह लाख पर जो है एक लाख चवालीस हज़ार, ठीक है। तो इससे हम बैक जाएंगे दोस्तों। अब बैक जाने के बाद आपको इंटर करना है सेल वाउचर, ठीक है। तो आपको उसके लिए जो है आपको बैक करना है। अब इसके बाद आपको बैक जाना है और बैक, अब इसके बाद इसको सेव कर देंगे। इसी पर इंटर बटन दबा करके आगे बढ़ के हम इसे सेव कर लेंगे। तो यहाँ ऑन अकाउंट या न्यू रेफरेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद आपको एफ एट सेल वाउचर करना है, यानी कि आप, आपको माल बेचना होगा, ठीक है। तो माल बेचने के लिए आप एफ एट सेल वाउचर का इस्तेमाल करेंगे। तो सेल वाउचर आ गया हमारे सामने। अब हम हमारे सामने आ गया सेल वाउचर। अब इसमें आपको नई पार्टी क्रिएट करनी है, तो क्रिएट ऑप्शन में जा कर के हम पार्टी का नाम क्रिएट कर लेते हैं।
पार्टी का नाम जैसे हो गया मोहित मोबाइल शॉप, या कोई भी छोटा मोटा पार्टी है तो आप उसको किसी भी तरह से हम एक एक मोबाइल, दो मोबाइल, चार मोबाइल, दस मोबाइल बेचते हैं, ठीक। उसी तरह से इसमें भी आप बेचेंगे। तो ये हो गया आपकी पार्टी सेंडिडेटर, और जहाँ का है उसका एड्रेस डालेंगे, बसखारी रोड है तो बसखारी डाल दिए। इसके बाद हम इसको सेव कर लेते हैं। अब यहाँ पर name of item, name of item में हम डालेंगे नोकिया बारह सौ। क्वांटिटी हम डाल लेते हैं, जैसे हम नब्बे पीस बेच रहे हैं, थोक भाव में बेच रहे हैं तो नब्बे पीस। अब एक पीस अगर हम बेचते तो एक पीस हम लिखते हैं, ठीक ना, लेकिन हम थोक भाव में बेच रहे हैं तो नब्बे नब्बे पीस हम डाल दिए, ठीक ना। और सैमसंग जे टू, इसका भी हम नब्बे पीस बेच रहे हैं। ये देखिए पंद्रह सौ के भाव से, ये तीन हज़ार के भाव से, ये पाँच हज़ार के भाव से, ये नौ हज़ार के भाव से निकल आएगा, ठीक है। नब्बे पीस इसका भी हम बेच रहे हैं। तो इसका टोटल आइटम जो है सोलह लाख पैंसठ हज़ार के लगभग हो गया है, ठीक है। अब इस पर जो है हम VAT tax लगाएंगे, ठीक है। VAT tax लगाएंगे तो इसका देखिए VAT tax जो है वैल्यू निकल आया, ठीक है। इसका टैक्सेबल अमाउंट जो है इतना हो गया है। अब इसको देखने के लिए रिलेटेड रिपोर्ट में आपको फिर से जाना है कि किस पर दस परसेंट लगा है, किस पर बारह परसेंट लगा है। तो उसके लिए आपको कॉन्फिग रिलेटेड रिपोर्ट में जा कर के आप देख सकते हैं, ठीक है। या यहाँ से हम प्रिंट आउट निकालेंगे तो देखिए यहाँ पर प्रिंट आउट ऑप्शन भी, भी शो नहीं कर रहा है। तो इसको हम ठीक करने के लिए कॉन्फ़िगर ऑप्शन एफ ट्वेल्व बटन से फिर उसको हम ठीक कर लेंगे। तो आपको जो है कॉन्फ़िगर ऑप्शन पर जाना होगा और फिर जो है इसको टैक्सेबल अमाउंट जो है फिर आपको ठीक करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सो VAT C S T T D S, इसको यस कर लेते हैं, VAT C S T report. अब यहाँ पर प्रिंट प्रीव्यू में जा कर के देख लेते हैं तो यहाँ पर देखिए अमाउंट शो होने लगा है, ठीक है। इस पर दस परसेंट आया है और इस पर बारह परसेंट आया है। तो ये देखिए दस परसेंट का आपका चार लाख पाँच हज़ार और इस पर जो है चालीस लाख पाँच चा, चा, सॉरी चार लाख पच चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये आया है। और इस पर जो है बारह परसेंट के रेट से जो है एक लाख इक्यावन हज़ार दो सौ रुपये आया है। तो ये आपका ऑप्शन हो गया। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छी लग रही तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों, जिससे इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। तो ये सारा VAT डिटेल्स हो गया है। अब हम एंटर बटन दबा करके इसको हम सेव कर लेते हैं। तो आपको जो है परचेज और सेल अमाउंट जो है आपको समझ में आ गया होगा। अब आपको इसमें टैक्स कितना आपको भरना है इसके बारे में भी हम बता देते हैं। तो टैक्स अमाउंट कितना भरना है आपको, तो इसको जानने के लिए आगे आप बढ़ेंगे। यहाँ पर जाएंगे डिस्प्ले मोर रिपोर्ट में और यहाँ पर आपको अकाउंट बुक मिल जाएगा और यहाँ पर लेजर मिल जाएगा और यहाँ पर VAT tax को हम सिलेक्ट करेंगे। VAT tax को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए क्लोजिंग बैलेंस कुछ शो कर रहा है, ठीक है, जिसमें एक लाख चौहत्तर हज़ार में जो है आपको एक लाख चौरान इक्यानवे हज़ार सात सौ रुपये आपने पे किया है, जिसमें से सत्रह हज़ार सात सौ रुपये आपका बचा हुआ है।
तो इसमें सत्रह हज़ार चार सात सौ रुपये जो बचा है वही आपको पे करना है, ठीक है। तो सत्रह हज़ार सात सौ रुपये जो आपको भरना है तो इसी को आप पेमेंट वाउचर में एंट्री करेंगे इसकी। तो हम क्या करेंगे, अब यहाँ से बैक जाना होगा आपको। तो बैक जाने के लिए आपको फिर से एस्केप बटन इस्तेमाल करना होगा सत्रह हज़ार सात सौ रुपये का पेमेंट करने के लिए। तो इसके बटन से हम बैक जाएंगे। अब इसके बाद फिर से हम आ जाएंगे वाउचर में और यह फाइव बटन फिर से प्रेस करेंगे और VAT tax को सिलेक्ट करेंगे। तो VAT tax का पेमेंट करना है तो VAT tax को सिलेक्ट करेंगे। VAT tax payment करने के लिए यहाँ पर देखिए अमाउंट शो कर रहा है सत्रह हज़ार सात सौ। तो यहाँ पर सत्रह हज़ार सात सौ रुपये आप पेमेंट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए बैलेंस जीरो हो गया। और टू में हम कैश नकद कर रहे हैं तो कैश डाल देंगे, इसको बाद सेव कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए पेमेंट भी हो चुका है आपके टैक्स का। अब यहाँ से हम बैक जाएंगे और इसके बाद उसको अगर देखना चाहते हैं तो वहाँ से हम फिर से जा कर के देख भी सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर VAT tax को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर देखिए क्लोजिंग बैलेंस जो है यहाँ से हट चुका है और आपका सत्रह हज़ार सात सौ रुपये पेमेंट हो चुका है और यहाँ पर देखिए हट गया है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।